असलाम अलेकों मैं आशेफ सम्या जमील सीबा ग्रुप की एर्बिनेंट फांडर इसलेबिटी शेफ और हम सेलिबरेट करें हैं रमजान सीबा पाकिस्तान और बहुत सारी चीजें और ओजाना के करीब हम बहुत सारी रेसिपीज आपके लिए लेकर आ रहे हैं और इस रमजान सीबो ने बहुत जबरदस इनिशेटिफ लिया कि हम स्लेबिटीज के साथ या मेरे शोज भी देख रहे होते हैं रमजान में बट ऑंट्रेपिनोर्स के लिए ये फ्लेटफरम देना और इस तरह का कुकिंग शो करना ये बहुत डिफिकल्ट आसल लेकिन मेरी तीम ने इसको इतना जबरदस तरीके से हैंडल किया और कहा कि नहीं हम ये शोज जरूर करेंगे थांक यू हभी पुकिंग ओयल जिन्हों ने हमें स्पांसर किया और ये पूरा शोज और इसकी लिए मैं बहुत बहुत शुकर शुक्रिया करती हूं और साथी साथ Q&N flavors का ज अश्यक्राइस किया बनारें है साइमा समया आष में ये श्नेक है चैट फटा फट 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 भट बन जा थे लिए दब आठाए स्प्स बच्छों बस्वाट पस बंडता है क्यों कि मैं हम चीज रब कर दू दू कि इस इन माइंक इस देंगर बनारी हूं ठीक है उपक अश के साथ के सीजनिंग है और चीज है अब एग वगार तो है बाद कोटिंग में होगा ठीक है लेकर ना मुझे बाद है यह तकरीब आदा कब जैनिके वन एक कप यूज करूंगी मैं एक काप आप मुझे करेंगी बो कप मिल्क दो कप मिल्क 3-4 टीस्पून और 1-4 या हाफ टीस और यह है क्योंन फ्लेवर्स का कैचप है उसके लिए हम जिसके साथ डिप करके मिसको जरूर खाएंगे तो स्टार्ट करतें रेसिपी में ठीक है अब आपने सबसे पहले हैं यह मैं इसमें अल्बो मैंक्राणी जाटी तीक है तकरीबन आपने हाफ दालिए बाइंडिंग जब्रणी तीक है अब आप इसमें क्या शामिल करिंगी सॉल इसके अ जालों रिए इस एक ठीक है और राट प्रेपर हजे जाएगी खेडर ठीक है तीक है यह एक हो सूसे की मादशे अपने चार चीज मैं अच्छ निदेश चार्ट होता है तो बढ़ा अच्छा लगता है अब यह है कि यह अब आपने अपने दग दिया अब हैट अब अच्छा हाम जी जब पके का तो आपने तो थोड़ा आप तोड़ा के जब जा में जाएगा तो तो आप में पॉझ लाओ दे जाएगा तो द्लिका तीक है आप अफिय बना इसको अपने जब अपधारी की अपने जब करना इसको पकाने रखें एक अच्छा आप इसको पती ने को मैं अच्छा ते हैं और यह पने पकने रखने लिए बिल्क उस वकते उड़ी नहीं हो जब तक पीड देगा इज़ना है ठीक तोरे दो कित रूटाने फिर तूकित तब बनाए लगें लगाए जब जब रहे तो पेटेक्ट बनाएं टिक है जनो गया अच्छा आप आप इसको कोड़ करें गी अगया हुआ अजयों इसको एक भाइस को तरह का से जेव दीया क्यूंकि अच्छा थेख एक नगे टिक थिक कि अपर पहले बना लिया यहाँ पर खीज अब चीज आए और इसको फ्रीज एक लेगे लिए ज़िए उसको आपको अच्छा संहा निए वाइं करना हो इन फिर गाली कोट वाइट किया है अभीपुकिंग ओए ताके गला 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 तक लेकर एक लिए यह अब ज़से मेरे बेटे को बहुत कुछी पसंद है ताब डबल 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 करती हूँ क्रिस्पी बाहर से और यंदर से चीज निकलती तो वाँ जब यू मामा अब यह एक और आप समें शामिल करें वाँ जबरदस्ट ठीक है अब अम इसके फ्राइब करें अब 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 यह देखें कितना एजी है और जब आप हबी पुकिंग ओई में फ्राइब करते हैं तो बहुत ही खुश्बू और बहुत ही जबरदस्ट इसका जो है वह वह कितना खुबसूरत बड़ा गोल्डन ब्राउन आइडियल कलर यह मैं अब हम इसके मजीद फाय करेंगे और फिर हम इसके आपको प्रेजेंटेशन करना बताएंगे अच्छा यह बिलकुल रेसिपी तयार है और यह बड़ा खुबसूरा सा अपने घर से फ्लैटर डिजाइ करके लेका रही थी और आपने इसको डॉली पेपर के अंदर जो अब कपकेक लाइनर कहलें या डॉली पेपर कहलें सर आपके सर्फ कर सकते हैं मैं इसको जरा सा दिखा दू यह बड़ा गरमा गरम है और यह देखिया ओ वाओ इट्स रिली यमी और आपके बच्चों के मू कि अधर नहीं पी पाय बनारी है अच्छा आपने पायरीक्स की देश लिए और आप इसके अंदर जेव डाइजिस्टिफ बिस्केट यह जरूरी डाइजिस्टिफ कि विस्केट वाइज कुछ भी ईसके इसके बेकरी के पसके लिए अपती मर्जियर अपकी तेस्ट पी अज़कर तक दो जाए जाना दा पुर बिल्कुल उनना कि अग्शा के अग्षा नहीं और प्रेश दिता हले अग्णा सब्सक्राइब कर दिए और बाद नहीं एक हुच्छ का बेस न्युचा ने कर दो एक है अग्षा मैं अब वाली है और इसके बहर दें उसको दिपना चाहिए इसके अदर बहर को आप निए जब लिए इसको अदर बहर को अदर रखना है यह मेरी अपनी ट्रेक तीजिए मैं बता दी रखो तो यह इस रख गाड़ा हो जाएगा अचा अब आपने एक मीडियम साइस को मैं लि पर लूपन करके इस तरीके साब इसको पोर करेंगे इसारा प्हल जाएगा ठीक है कि मुझे दुख ते रिच्ट इस स्वेन अधी बनाइना जाएगा थीग है आप जिखे मजी डाले आप और भी फूट्ने अट कर सकते हैं और आपकी मजी है ठीक है यह आप में लिया अप आप एलो कोई नियुगा पुरा खोल के बुरा जो कर दिए और भी विजिज फूद्ट कर से लिए अजियू अजिए और जो तिक कि अजिए एक अजिए टीका रीजिनल रिषिपी जा जाए है यह उते हैं घ्टेका टीका रियोज एह बना जिया आटे हैं निवे पूरी लेय प्रिष्ट बाइब कोफी है यह कोपाउडर है ठीक है अध्य भी एफ बिष्ट रख लें कि अधिन रख लें जा उटक्ष बच्छ बच्छ कोई शेप बॉल अच्छ में जाता है अलवा लगा है यह बनोफी पाइब बिलकुल आपका रेडी है जब आप इसको पॉपर अफ् पाकिस्तान से अला हाफिज लाफिज झाल झाल